हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं सचिन अरोड़ा एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं Arora Educator के इस ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे। So I hope you all are doing great, आप सब बहुत बढ़िया होंगे। आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं RBI assistant computer knowledge mock test day five पर। अभी तक हम लोगों ने मॉक टेस्ट डे फोर तक बहुत सारे क्वेश्चंस को समझा, एनालाइज किया और ये समझने की कोशिश करी कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इनफैक्ट बहुत सारे क्वेश्चन आपको यहीं से ही कॉपी पेस्ट मिल जाएंगे एग्जाम में, जो क्वेश्चन भी सेम होगा और ऑप्शन भी सेम होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि कुछ क्वेश्चंस तो प्रीवियस ईयर के भी रिपीट कर देते हैं और इसके साथ साथ थोड़ा सा बदलाव भी करते हैं और उसी बदलाव के साथ में हमने आपको मॉक टेस्ट में वो क्वेश्चन दिए हैं। तो ऐसे ही क्वेश्चन आपको मिलेंगे। इसका मतलब कि यहाँ पर अगर आप बेटर स्कोर कर पा रहे हैं तो कंप्यूटर में तो बेटर स्कोर आपका गारंटीड है। और आप लोग भी तो यही चाह रहे हैं कि कंप्यूटर में बेस्ट स्कोर कर पाए, और हो भी क्यों ना, क्योंकि कंप्यूटर जैसे सब्जेक्ट में अगर आप 40 में से 35, 37, 38 ऐसा स्कोर करते हैं तो एक बढ़िया मेरिट बनेगी और यहाँ पर गारंटी हो जाएगा कि आपका जो सिलेक्शन दो या तीन नंबर या point seven five, point two five marks से जो रुकता आ रहा है, है ना, इससे ज्यादा डिफरेंस नहीं होता क्योंकि प्रिपरेशन तो आप लोग की बढ़िया है, प्री आप लोग क्वालिफाई कर ही लेते हैं, मेंस में आकर भी आप रुकते हैं तो पॉइंट टू फाइव मार्क्स से। कंप्यूटर यहां पर आपको एक एज प्रोवाइड कर देगा, इससे बेटर क्या हो सकता है। और आरबीआई की जॉब अपने में गोल्डन जॉब है। बस मिठाई तैयार रखिएगा हमारे लिए, क्योंकि आपकी इतनी मेहनत में जो थोड़ा सा योगदान हमारा है ना, तो मिठाई तो बनती है। तो चलिए यहाँ पर डिस्कस करते हैं। साथ ही साथ अगर आप बैच से कनेक्ट होना चाहते हैं तो ये भी आप हो सकते हैं। देखिए ये जो क्वेश्चंस हैं जो यहाँ पर हम करवा रहे हैं वो भी बेनिफिशियल है। बैच से बस एक एज ये मिल जाती है आपको कि टॉपिक वाइज जब आप लोग पढ़ते हैं तो एक कॉन्फिडेंस फील होता है। कॉन्फिडेंस इस चीज का फील होता है कि क्वेश्चन कहीं से भी आ जाए, पेपर का लेवल कितना भी टफ क्यों ना हो, आप कर पाएंगे। और प्लस एक गारंटी ये भी होती है कि 40 में से 38, 39 इतना स्कोर भी आप बना पाएंगे बहुत आसानी से, क्योंकि कंप्यूटर में देखिए बहुत ज्यादा नया करने के लिए नहीं। क्वेश्चन हार्डवेयर से पूछते हैं, सॉफ्टवेयर होगा, डेटाबेस होगा, नेटवर्किंग है, इंटरनेट है, मेमोरी है, और इसके साथ साथ कुछ और भी टॉपिक्स हैं छोटे छोटे से, जैसे नंबर सिस्टम हो गया, नेटवर्किंग हो गया, ऐसे बहुत सारे और भी टॉपिक्स बनेंगे जहां से क्वेश्चन पूछ लेते हैं, फंडामेंटल्स या जनरेशंस को मिलाएं तो।
तो एक बार अगर आप टॉपिक वाइज पढ़ते हैं इन टॉपिक्स को और साथ में प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चंस कर लेते हैं, मैक्सिमम मॉक टेस्ट कर लेते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि इसके बाहर भी कोई उम्मीद है कि क्वेश्चंस को पूछा जाए। बाकी इस बैच से कैसे कनेक्ट होंगे तो आप देख सकते हैं, Arora Educator ऐप को आप इंस्टॉल कर लीजिएगा, वहां पर आपको ये बैच मिल जाएगा आरबीआई असिस्टेंट का, और इससे आप बिल्कुल कनेक्ट हो सकते हैं। लाइव टाइमिंग है इस बैच की सिक्स पी एम पर। सिक्स पी एम पर सारी क्लासेस यहाँ पर आपकी चल रही हैं लाइव मोड में। लाइव अगर नहीं देख पाते हैं तो रिकॉर्डेड मोड में आपको ये मिल जाएगा। फर्स्ट ऑफ मार्च से ये बैच आपका स्टार्ट हुआ है, अराउंड फिफ्टींथ अप्रैल तक टॉपिक वाइज हम यहाँ पर एंड कर देंगे। फिर इसके बाद प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस और मॉक टेस्ट डेली बेसिस पर चलेगा, तो कॉन्फिडेंस लेवल तो अपने आप बढ़ेगा ही बढ़ेगा। और एग्जामिनेशन के टाइम पर वीडियो देखने की भी रिक्वायरमेंट नहीं, क्योंकि वीडियोज आप पहले ही देख चुके होंगे, तो लास्ट टाइम पर बस आपको पीडीएफ की मदद से एक बार रिवाइज करना है, that's it, है ना। बाकी आप खुद बताएंगे कि सर पेपर कैसा हुआ ना, ये फीडबैक तो आप देंगे ही ना। चलो ये रहा पहला क्वेश्चन, बताइएगा। बाकी अगर इन पांच सेशन में से कोई भी सेशन मिस हुआ हो तो आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो कोई भी सेशन अगर मिस हो गया हो तो उसको देखना जरूर एक बार। बहुत टाइम लेकर इन सेशंस को बनाया जाता है आप लोग के लिए, ताकि ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में मिल जाए, है ना, तभी तो मजा है। It is the default search engine in Tor browser. देखिए टॉर ब्राउजर की बात करें तो टॉर की फुल फॉर्म होती है द अनियन राउटर। ये एक ऐसा ब्राउजर है, वैसे हम लोग जो ब्राउजर यूज करते हैं नॉर्मल लाइफ में वो कौन सा होता है? गूगल क्रोम होता है, इंटरनेट एक्सप्लोरर होता है, मोजिला फायरफॉक्स होता है। लेकिन जो हैकर होते हैं वो जिस ब्राउजर का यूज करते हैं वो ब्राउजर है टॉर ब्राउजर, या जो इथिकल हैकर्स होते हैं वो भी टॉर ब्राउजर का यूज करते हैं। टॉर ब्राउजर के साथ में एक सर्च इंजन मिलता है, वो सर्च इंजन कौन सा है? बिंग, यांडेक्स, बेडू, डकडकगो या याहू? बिल्कुल सही, this is called DuckDuckGo. तो याद रखिएगा ये क्वेश्चन दोनों तरीके से पूछा जाता है कि डकडकगो सर्च इंजन किस ब्राउजर के साथ में यूज होता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? Tor browser. यानी हर एक क्वेश्चन को दो क्वेश्चन मान के आपको यहां पर पढ़ना है। तो अगर 20 क्वेश्चंस पढ़ते हैं तो मान लीजिए कि आपने 40 क्वेश्चंस को पढ़ा है, क्योंकि आंसर से भी क्वेश्चन बनता है और क्वेश्चन से तो बनता ही है, राइट। नेक्स्ट देखिएगा, Yandex search engine belongs to which country? Yandex जो एक सर्च इंजन है वो किस कंट्री को बिलोंग करता है, किस कंट्री ने बनाया है? चाइना, रशिया, यूएसए, कनाडा या इंडिया? तो आंसर है वही कंट्री जो अभी काफी चर्चा में है, यूक्रेन के साथ में। बिल्कुल सही आपने गेस किया, that is Russia. Vladimir Putin की कंट्री दैट इज रशिया, है ना। व्लादिमीर पुतिन यहाँ के मेन हेड है, आप जानते हैं, और काफी चर्चा में भी है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होने वाला है गाइस? बिल्कुल सही, दैट इज रशिया. याद रखिएगा Yandex.
Internet content that is not capable of being searched by a web search engine is generally described as the dash. कह रहा है इंटरनेट का कंटेंट जिसको सर्च करते हैं सर्च इंजन पर लेकिन मिलता ही नहीं, which is that is not capable of being search. आप सोचेंगे सर ये कैसे हो सकता है कि सर्च इंजन पर कुछ भी हम सर्च करें और वो मिले ही ना, क्योंकि नॉर्मल तौर पर हम लोग देखते हैं कि सर्च इंजन पर कुछ भी लिखते हैं तो वो हमें कुछ ना कुछ देता जरूर है रिजल्ट में सर्च कर, ऐसा ही तो होता है। लेकिन एक बात और भी है कि वो सिर्फ उतना ही देता है जितना सर्च इंजन में फीड किया जाता है, और वो सिर्फ इंटरनेट का चार प्रतिशत होता है जो हम लोग देखते हैं। उसे सरफेस वेब के नाम से जाना जाता है, है ना, that is called surface web. और इंटरनेट का वो सिर्फ चार प्रतिशत है, फोर परसेंटेज है, फोर परसेंट है जितना हमें दिखता है। बाकी जो हिडन है उसे क्या बोलते हैं? Deep web, dark web, hidden web, secret web या फिर डार्क वेब दो बार है, और करेक्ट आंसर इसका होगा डीप वेब। तो जो हमें नहीं दिखता वो डीप वेब है। तो यहां पर आप देख सकते हैं सरफेस वेब क्या है, ऊपर का हिस्सा जो हम सर्च करते हैं और मिल जाता है, जो हम सर्च करते हैं और जो हमें मिलता ही नहीं वहां पर, जैसे गवर्नमेंट की फाइल्स, ऑफिशियल्स, कोई प्राइवेसी जिसमें एड ऑन है, वो सब डीप वेब है। एक और भी होता है जिसे बोलते हैं डार्क वेब। डार्क वेब क्या है? अगर इलीगल हो गया डीप वेब में कोई भी चीज, जैसे बिटकॉइन है या किसी ने कोई हैकिंग करी या कुछ इलीगल एक्टिविटी करी, है ना, जैसे पोर्नोग्राफी, ये सब हमारी किसमें आ जाती हैं? डार्क वेब में आ जाती हैं। जितनी भी इलीगल चीजें हैं, हथियारों का खरीदना बेचना, किसी पैसे को इलीगल तरीके से छुपाना, this is all what we called in dark web. लेकिन डीप वेब आपका लीगल है और डार्क वेब इलीगल है। समझ में आया? अगला देखिए, dash uses pretty good privacy algorithm. क्या रहा है इनमें से पीजीपी है ना, इसकी शॉर्ट फॉर्म क्या है प्रेटी गुड प्राइवेसी की? पीजीपी किसमें इस्तेमाल की जाती है? ईमेल में, फाइल इंक्रिप्शन में, बोथ ऑफ these, wifi या राउटर। क्या लगता है आपको? बिल्कुल सही, यहां पर करेक्ट आंसर होगा ईमेल एंड फाइल इंक्रिप्शन। सबसे ज्यादा प्रेटी गुड प्राइवेसी का इस्तेमाल किया जाता है किसमें? ईमेल में, इलेक्ट्रॉनिक मेल में। किसी को जब आप मेल सेंड करते हैं या रिसीव करते हैं, वहां पर जो प्राइवेसी लगी हुई है, जो सिक्योरिटी लगी हुई है, वो प्रेटी गुड प्राइवेसी है। और साथ ही साथ जब हम किसी फाइल को इनक्रिप्ट करते हैं इंक्रिप्शन की मदद से या डिजिटल सिग्नेचर की मदद से, तो वहां पर भी हमारी प्रेटी गुड प्राइवेसी का इस्तेमाल होता है। Next, dash is automatically loaded and operate as the part of browser. कह रहा है ये ब्राउजर का एक हिस्सा है।
जो कि ब्राउजर में लोड होता है, ब्राउजर के साथ में अटैच किया जाता है ताकि ब्राउजर की जो फंक्शनैलिटी है वो बढ़ जाए। इसे क्या बोलते हैं जरा सोच के बताइए। एडॉन्स, प्लगइन्स, यूटिलिटी, विजेट्स या ऑल ऑफ these. बिल्कुल सही इस क्वेश्चन का आंसर होगा दिस इज कॉल्ड प्लगइन्स। बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, कई बार इसको एडॉन्स भी सही माना जाता है आंसर, लेकिन वो गलत होगा क्योंकि इसका जो ऑथराइज्ड नेम है, जो लीगल नेम है, वो प्लगइन्स है। ब्राउजर के कई सारे प्लगइन्स हमें फ्री ऑफ कॉस्ट भी मिलते हैं जिससे हम ब्राउजर की कैपेबिलिटी को इंक्रीज कर लेते हैं। तो that is what we call plugins is automatically loaded and operate as the part of browser. 1 megabyte memory storage in form of byte is equals to 1 MB. Megabyte मतलब एमबी, कितने बाइट्स के बराबर होती है ये आपको बताना है। 1024, 1024 स्क्वायर, 1024 क्यूब, 1024 की पावर 4 या 1024 की पावर 5 बाइट के बराबर। तो हम जानते हैं 1 मेगाबाइट इज इक्वल्स टू 1024 की पावर 2 के बराबर यहां पर होता है, क्योंकि इसके पीछे का एक रीजन है। हम जानते हैं 1 बाइट में 8 बिट होती है, 1 किलोबाइट में 1024 बाइट होते हैं और 1 मेगाबाइट में 1024 इंटू 1024 बाइट होते हैं। तो दो बार अगर 1024 होगा इसका मतलब 1024 square is the correct one. Next question, which of the following is non volatile memory? इनमें से ऐसी कौन सी मेमोरी है जो परमानेंट है? तो एक बात तो हम लोग जानते हैं कि रैम हमारी कैसी है, that is volatile in nature, temporary है, जबकि रोम हमारी कैसी है, परमानेंट है, नॉन वोलेटाइल मेमोरी है। तो व्हाट इज द कंक्लूजन कि रैम जहां पर भी होगा वो टेम्परेरी होगी और रोम जहां पर भी होगा वो परमानेंट होगी, राइट। तो यहां पर आंसर आपका क्या हो जाएगा, EEP ROM is the correct one. Electrically erasable programmable read only memory is non volatile memory. Next one, dot net framework was designed and developed by. Dot net framework बहुत ही पॉपुलर फ्रेमवर्क है जिसके ऊपर सी शार्प आपकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज रन करती है। पूछा जा रहा है किसने डिजाइन और डेवलप किया है, माइक्रोसॉफ्ट, आईबीएम, ओरेकल, गूगल या एप्पल। क्या होगा करेक्ट आंसर? बिल्कुल करेक्ट आंसर है माइक्रोसॉफ्ट का है डॉट नेट प्लेटफॉर्म, जिस पर सी शार्प, विजुअल बेसिक जैसी लैंग्वेजेस को रन किया जाता है। क्लियर है? नेक्स्ट देखिए, the dash option is an email is used to create a new message.
ईमेल में ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसके थ्रू आप नए मैसेज को क्रिएट करते हैं, नए मेल को क्रिएट करते हैं? तो मेल भेजने के लिए क्या करते हैं? कंपोज करते हैं, क्रिएट करते हैं, न्यू करते हैं, फॉरवर्ड करते हैं या इनबॉक्स करते हैं। बिल्कुल सही, अगर मेल आपको क्रिएट करना है तो इसके लिए कंपोज मेल पर हम लोग जाते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? That is compose mail. Next one, which key combination is used to select a row in a worksheet? बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, आरबीआई असिस्टेंट में कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो वर्कशीट यानी एक्सेल की बात हो रही है और एक्सेल में एक रो को सिलेक्ट करने की शॉर्टकट की क्या होगी? रो भी पूछा जा सकता है, कॉलम भी पूछा जा सकता है, तो दोनों का मुझे बताइए क्या होगी शॉर्टकट की। बिल्कुल सही, रो के केस में होगा शिफ्ट प्लस स्पेस बार और कॉलम के केस में होगा कंट्रोल प्लस स्पेस बार। तो हमने यहां पर इमेज की मदद से आपको दिखाया भी है कि अगर रोज को सिलेक्ट करना चाह रहे हैं तो शिफ्ट के साथ स्पेस दबा दीजिएगा, और अगर पूरे कॉलम को सिलेक्ट करना चाह रहे हैं तो कंट्रोल के साथ में स्पेस बार प्रेस करेंगे। Right, next one, a cell with a highlighted cell boundary is called as dash in MS Excel. कह रहा है जब सेल की जो बाउंड्री है वो हाईलाइट हो जाती है तो इसे क्या बोलते हैं एमएस एक्सेल? वो जो सेल है पार्टिकुलर वो क्या एक्टिव सेल होगी, राइट सेल होगी, लेफ्ट सेल, सेंटर सेल या फिर ऑल ऑफ these? बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है और आप सब लोग जानते हैं कि जब हम सेल पर क्लिक करते हैं तो वो सेल हमारी सिलेक्ट हो जाती है। That particular selected cell is called active cell, right. तो जैसे कि B4 पर हमने क्लिक किया तो ये जो B4 है ये क्या हो गई, एक्टिव सेल हो गई। Which of the following keyboard shortcut is used to open the paste special dialog box in MS Word 2021? हम लोग जानते हैं कि MS Office का जो लेटेस्ट वर्जन है वो 2021 है, इससे पहले वाला 2019 था और उससे पहले 2016 था, यानी 2007, 2010, 2013, 16, 19, 21, ये हमारा लेटेस्ट है। तो जरा बताइए तो कि MS Word 2021 में पेस्ट स्पेशल डायलॉग बॉक्स को ओपन करने की शॉर्टकट की क्या है? ये क्वेश्चन अगर 2013 में पूछा जाए, 2016 में पूछा जाए, 2019 में पूछा जाए, 2021 में पूछा जाए, आंसर सेम रहेगा। जरा मुझे ये बताइए कि पेस्ट की शॉर्टकट की क्या होती है नॉर्मल पेस्ट करने की? तो आप कहेंगे सर बहुत सिंपल है, कंट्रोल के साथ वी दबा दीजिए, वेरी गुड। पेस्ट स्पेशल की बात करें तो कंट्रोल ऑल्ट के साथ में वी दबा दीजिए। तो बस आपको एक चीज और याद रखनी है कि अगर स्पेशल लगा हुआ है तो ऑल्ट भी यहां पर लग जाएगा, बाकी कंट्रोल we तो नॉर्मल है। तो कंट्रोल ऑल्ट और we for paste special.
Next, by default how many sheets are provided in MS Excel 20101 workbook? कह रहा है 2010 की जो वर्कबुक होगी यानी वर्कशीट जो होगी, नॉर्मल कलेक्शन ऑफ वर्कशीट को वर्कबुक बोलते हैं हम लोग। तो 2010 के केस में बाय डिफॉल्ट कितनी शीट होती है एमएस एक्सेल में? 1, 7, 5, 3 या 2? तो आंसर यहां पर क्या होगा? By default 3 worksheets in Excel 2010। लेकिन अगर लेटेस्ट प्लेटफॉर्म की बात करें, 2019 की बात करें, 2021 की बात करें, तो यहां पर हो जाएगा 1, क्योंकि 2010 की बात की जा रही थी तो आंसर क्या था? 3 वर्कशीट्स बाय डिफॉल्ट। और कलेक्शन ऑफ वर्कशीट क्या है? वर्कबुक है। Next, what is the purpose of the keyboard shortcut shift plus F three in MS Word 2019? तो एमएस वर्ड 2019 में शिफ्ट के साथ एफ थ्री करने पर क्या होता है? बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है और मैं उम्मीद कर रहा हूं कि ये आपको याद हो गई होगी अभी तक शॉर्टकट की, क्योंकि ये तो RBI Assistant की वन ऑफ द फेमस है। ये क्वेश्चन दोनों तरीके से पूछते हैं, दोनों मतलब अभी हम आपको बताएंगे। तो शिफ्ट के साथ F3 जब आप प्रेस करते हैं तो क्या होता है, आप चेंज केस कर सकते हैं, यानी अपर केस से लोअर केस या लोअर केस से अपर केस या टाइटल केस, इनके बीच में आप स्विच कर सकते हैं with the help of shift plus F three. तो करेक्ट आंसर यहां पर क्या होगा, this shortcut switches the text between upper case, lower case and title case, means third is the valid one. अब यही क्वेश्चन ऐसे भी पूछते हैं कि which shortcut key is used to switch the text between upper case, lower case, title case in MS Word 2019। तो आंसर क्या होगा, शिफ्ट प्लस एफ थ्री। जैसे कि आप देख सकते हैं एमएस वर्ड में कैपिटल ए लिखा होता है और एक स्मॉल ए। इस टैब पर जब आप क्लिक करते हैं तो यहां पर आपको चेंज केस करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो इस टैब पर क्लिक करके भी कर सकते हैं और शिफ्ट प्लस एफ थ्री की मदद से भी कर सकते हैं। Next, in PowerPoint themes could be found under. PowerPoint में अलग अलग तरीके की थीम्स हैं जो आप एडजस्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। ये थीम्स किस टैब के अंदर आपको मिल रही हैं ये आपको बताना है। Transition tab, design tab, insert tab, animation tab या फिर नन ऑफ दीज। बिल्कुल सही करेक्ट आंसर होगा डिजाइन टैब के अंदर हमें सारी थीम्स देखने को मिलती हैं, है ना। जैसे कि आप देख सकते हैं फाइल है, होम है, इंसर्ट है, डिजाइन है, ट्रांजिशन है, एनिमेशन है, स्लाइड शो है, रिव्यू है। तो यहाँ पर जैसे ही डिजाइन पर आप क्लिक करेंगे अलग अलग तरीके की थीम्स आपको मिल जाएंगी। Next one, name that malware technique which takes credit card और डेबिट कार्ड इंफॉर्मेशन।
बताइए क्या रहे ऐसी कौन सी मेलवेयर टेक्निक है, मेलवेयर मतलब मैलिशियस सॉफ्टवेयर, जिसके थ्रू क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड की इंफॉर्मेशन को लीक कर लिया जाता है, क्लोन बना लिया जाता है इनका। तो इस टेक्निक को क्या बोलते हैं? फिशिंग, ट्रोजन, रैंसमवेयर, बिटकॉइन या spoofing. Very good, correct answer होगा फिशिंग। जैसे मछली पकड़ने वाला जाल होता है ना, उसको बोलते हैं फिशिंग। तो यहाँ पर मछली बन गए हम लोग, क्योंकि बड़े ही सावधानी के साथ में डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड की इंफॉर्मेशन को लीक कर लिया जाता है, है ना। तो that is what we called phishing attack. In fact जितने भी बैंकिंग रिलेटेड फ्रॉड होते हैं उनको हम फिशिंग ही कैटेगरी में रखते हैं। जैसे फेसबुक पेज को हैक करना भी एक तरीके का फिशिंग अटेम्प्ट है, क्योंकि वहां पर हम सेम फेसबुक जैसा पेज क्रिएट कर लेते हैं और इसके थ्रू फेसबुक के यूजर नेम और पासवर्ड को हैक कर लेते हैं। इनफैक्ट पेज की क्लोनिंग भी करते हैं, और पेज की क्लोनिंग अगर नहीं करनी है तो सेम वैसा ही आप कह सकते हैं कि फॉल्सिफिकेशन ऑफ डेटा के थ्रू, है ना, धोखाधड़ी से ये काम किया जा सकता है। और इन सभी को हम लोग क्या बोलते हैं? फिशिंग अटैक बोलते हैं। क्लियर? नेक्स्ट देखिए, name the attack in which attackers overload computing और नेटवर्क रिसोर्सेस। क्या रहे इस तरीके के अटैक का नाम बताइए जहां पर जो हैकर होता है वो क्या करता है, नेटवर्क पर कंप्यूट यानी एक बेसिकली इस तरीके से अटैक करता है कि वो सर्वर डाउन हो जाए, उसको ओवरलोड कर देता है, है ना। लिखा हुआ है अटैकर्स ओवरलोड कंप्यूटिंग और नेटवर्क रिसोर्सेस। तो नेटवर्क पर इतनी रिक्वेस्ट भेजी जाती है कि वो नेटवर्क, वो सिस्टम बैठ जाता है और फिर उसे हैक कर लिया जाता है। इस तरीके के अटैक को क्या बोलते हैं? Distribution of service, duplication of work, cyber attack, denial of service या डिजिटल अटैक। बिल्कुल सही, this is called denial of service या डिस्ट्रीब्यूटेड डिनाइल ऑफ सर्विस। देखिए कैसे हो रहा है काम। जो हैकर है उसने रिक्वेस्ट भेजी सर्वर पर, और ये रिक्वेस्ट इतनी तेजी से भेजी जाती है रोबोट की मदद से, बॉट्स की मदद से, कि जब एक से ज्यादा रिक्वेस्ट आती है और कई सारी रिक्वेस्ट जाती है सर्वर के पास तो वो हैंग हो जाता है। जब हैंग हो जाता है तो वो शट डाउन हो जाता है। जब कोई भी चीज हैंग हो जाती है और अपनी सर्विस को बंद कर देती है तो उसको हैक कर पाना बहुत आसान है। यही तो है डिनाइल ऑफ सर्विस, यही तो है डिस्ट्रीब्यूटेड डिनाइल ऑफ सर्विस। इसी के थ्रू हम किसी भी डेटाबेस को भी हैक कर सकते हैं, है ना, बेस्ट वे है। नेक्स्ट देखिएगा, in the context of mobile communication what is the full form of LTE? दो टर्म्स बहुत फेमस हैं, एक एलटीई है और एक वोल्टी है। जब आपने जियो मोबाइल लिया होगा या जियो सिम खरीदा होगा तो आपने एक चीज नोटिस करी होगी, वहां पर वोल्टी नेटवर्क लिखकर आता है, एलटीई या वीओएलटी। तो एलटीई को नॉर्मली हम लोग 4G से कंपेयर करते हैं, और जो वोल्टी है, जैसे एलटीई अगर हो गया तो वो 3G और 4G के बीच की स्पीड देता है, और जो वोल्टी हो गया वो लगभग लगभग 4G की स्पीड देता है। यानी एलटीई का मतलब होता है लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन, जो 3G से 4G के बीच की स्पीड के लिए फेमस है, और एग्जैक्ट जो 4G speed हमें प्रोवाइड करता है वो है VoLTE, voice over long term evolution. तो इसका मतलब एलटीई क्या हो गया, लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, which of the following mobile operating system was developed by Nokia? Operating system से क्वेश्चन जरूर आपको देखने को मिलेगा, बहुत सिंपल क्वेश्चन होते हैं। नोकिया के द्वारा डेवलप किए गए ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम बड़ा, एंड्रॉइड, सिम्बियन, क्या होगा? ऑप्शन दिया हुआ है only two, only one, only one and two, only three या नीदर वन टू थ्री। तो नोकिया के द्वारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम डेवलप किया गया था वो था सिम्बियन ऑपरेटिंग सिस्टम। तो आंसर क्या होगा, only three is the correct one. जबकि जो एंड्रॉइड है ये गूगल के द्वारा डेवलप किया गया ऑपरेटिंग सिस्टम है, और जो बड़ा ऑपरेटिंग सिस्टम है ये डेवलप किया गया था सैमसंग के द्वारा। शायद आपने सुना हो, डिसकंटिन्यू हो गया है मार्केट में, लेकिन बहुत ही फेमस था एक समय पर सैमसंग का ऑपरेटिंग सिस्टम, दैट इज बड़ा operating system, right. Next, which displays the contextual spelling error in a document. किसी भी डॉक्यूमेंट में जब आप लिखते हैं, जैसे सपोज करिए एमएस वर्ड में आपने लिखना शुरू किया, तो वहां पर कॉन्टेक्सचुअल स्पेलिंग एरर होती है, जिसको किससे डिनोट किया जाता है? ग्रीन लाइन से, ब्लू लाइन से, ब्लैक लाइन से, रेड लाइन से, या नन ऑफ these. देखिए यहां पर एक चीज समझिएगा कि अगर ग्रामेटिकल एरर है तो वो ग्रीन लाइन से शो होती है, स्पेलिंग एरर है तो वो आपकी नॉर्मली रेड लाइन से शो होती है, लेकिन अगर कॉन्टेक्सचुअल स्पेलिंग एरर है तो ये किस लाइन से शो होगी? ब्लू लाइन से शो होगी। अब क्वेश्चन ये उठता है, सर ग्रामेटिकल एरर हम समझ गए ग्रीन लाइन, स्पेलिंग एरर हम समझ गए that is of red line, लेकिन एक जो नई एरर हमने बताई है that is contextual spelling error, इसका मतलब क्या है? कॉन्टेक्सचुअल स्पेलिंग एरर का मतलब होता है कि स्पेलिंग तो सही है लेकिन जिस कॉन्टेक्स्ट में लिखी जा रही है वो गलत है। जैसे यहां पर हमने एक एग्जाम्पल के तौर पर लिखा हुआ है I wanted to let you know that, और नो की स्पेलिंग हमने यहां लिखी है एनओ नो, तो क्या ये स्पेलिंग गलत है? बिल्कुल नहीं। क्या ये कॉन्टेक्स्ट गलत है? बिल्कुल सही, यानी होना चाहिए था के एन ओ डब्ल्यू और हमने लिख दिया एन ओ, तो इसका मतलब ये कॉन्टेक्सचुअल स्पेलिंग एरर है जिसको ब्लू लाइन की मदद से डिनोट किया गया है। समझ में आया कॉन्सेप्ट? तो ऐसे ही प्यारे प्यारे कॉन्सेप्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं जिसमें आपको कंफ्यूज करने के लिए पूरी कोशिश की जाती है कि आप कंफ्यूज हो वहां पर, और आप कंफ्यूज ना हो ये आपको कोशिश करनी होगी, क्योंकि आरबीआई फेमस है ऐसे क्वेश्चंस को पूछने के लिए।
आसान तो नहीं पूछेगा, लेकिन जब आप पढ़ लेते हैं किसी भी कॉन्सेप्ट को तो वो आसान हो जाता है। आसान और डिफिकल्ट में जो डिफरेंस होता है वो सिर्फ माइन्यूट सा होता है। अगर आपने नहीं पढ़ा हुआ है क्वेश्चन या कॉन्सेप्ट तो आपको लगेगा डिफिकल्ट है, और अगर आपने पढ़ा हुआ है तो आप कहेंगे सर पेपर तो बहुत आसान आ गया, राइट। तो जितना पढ़ेंगे उतना ही बेनिफिट आपको मिलेगा। तो आई होप ये ट्वेंटी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जितने भी सेशंस हमने लिए हैं इन सभी का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो रहा होगा। कहीं पर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप बिल्कुल पूछ सकते हैं। और अगर टॉपिक वाइज अगर आपको पढ़ना है तो Arora Educator ऐप को इंस्टॉल कर लीजिएगा, वहां पर बैच से कनेक्ट हो जाइएगा और बेहतरीन तरीके से टॉपिक वाइज कॉन्सेप्ट, फिर topic wise MCQs, test, mock series, mock test, इन सबको आप वहां पर अवेल कर पाएंगे, राइट। बाकी डाउट सेशंस भी होते हैं, उसमें आप पूछ भी सकते हैं, क्योंकि हर एक सेशन लाइव सेशन है, है ना। तो आपको लिंक्स मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में, उन सेशंस का भी जो हमने यहाँ पर यूट्यूब पर लिया हुआ है उसके भी लिंक आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में। और as, as well as batch से अगर कनेक्ट करना चाहते हैं तो इसका भी डायरेक्ट लिंक आपको वहां पर मिल जाएगा। कैसा लगा सेशन कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी सेशन पसंद आ रहे हो तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। Thank you very much guys, बहुत जल्द हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ। Till then bye bye and take care. Thank you very much.